राजस्थान के ना हर घर में इस तरह की चुटकी या ये खोबा रोटी ज़रूर बनती है और उसके साथ अगर आप कोई साग या कोई भी साग वाली सब्जी बनाते हैं ना तो इन दोनों का कॉम्बिनेशन बहुत ही औसम लगता है। तो इस रोटी के साथ मैं आज बनाऊंगी ये palak corn ki sabzi जो बहुत ही टेस्टी और अमेजिंग कॉम्बिनेशन था। आप इसे लंच या ब्रंच दोनों में ही खा सकते हैं और बन के भी बहुत जल्दी तैयार हो जाती है। बहुत ही कम तेल और मसाले में ये बन के तैयार होती है। तो ये राजस्थानी koba roti और हम बनाएंगे विंटर स्पेशल ये palak corn ki sabzi. तो चलिए देखते हैं इसकी रेसिपी। तो सबसे पहले मैंने पालक के पत्तों को अच्छी तरह से तोड़ के मैंने साफ करके धो लिया था और उसके बाद मैंने इसे गर्म पानी में बस एक बार डिप कर दिया है।
क्या किया है।
पत्ते जैसे ही सॉफ्ट हुए थे मैंने उसे निकाल लिया था और ये जब ठंडा हो गया था तो मैंने इसे मिक्सी के जार में डाल दिया है। अभी मैं इसे पीसूंगी नहीं, इसके साथ मैं कुछ और मसाला तैयार करूंगी और दोनों को एक साथ ही इसका प्यूरी बनाऊंगी। तो मसाला बनाने के लिए मैं यहाँ पे प्याज ले रही हूँ। प्याज को इस तरह से तीन चार टुकड़ों में छोटे छोटे काट दिया है और इसके बाद मैं इसे और भी ज़्यादा चॉपर में बारीक चॉप कर लूंगी। तो साथ ही साथ में डाल रही हूँ प्याज के दो तीन ये लहसुन की कलियाँ और यहाँ पे तीन चार लिया है हरी मिर्ची। इन सबको मैं यहाँ पे चॉपर में बारीक चॉप कर लूँगी। तो चॉप करने के बाद अब मैं इसे क्या करूँगी कि ऑयल में मैं थोड़ा सा ये तड़का डाल रही हूँ। तो तड़के में डाल रही हूँ एक तेज पत्ता, एक ही लाल मिर्च, एक दालचीनी, एक बड़ी इलायची और एक ही लिया है यहाँ पे स्टार अनियन और थोड़ा सा हाफ टी स्पून जितना जीरा होगा। तो यहाँ पे ऑयल डाल दे रही हूँ कढ़ाई में, एक टेबल स्पून जितना ऑयल होगा। उसके बाद इन सारे तड़कों को मैं इसमें ऐड कर दूंगी और इन सबको अच्छे से तड़क जाने दूंगी। उसके बाद जो हमने बारीक चॉप करके प्याज, लहसुन और हरी मिर्ची रखा था उसे इसमें ऐड कर दूंगी और प्याज को हल्का सुनहरा होने तक हम अच्छी तरह से इसे भून लेंगे। तो प्याज अच्छे से भून जाए और गल जाए इसके लिए मैं यहाँ पे हाफ टी स्पून जितना नमक डाल दे रही हूँ और वन पिंच ऑफ यहाँ पे हल्दी भी मैं इसमें ऐड कर दूंगी। इससे अच्छा सा कलर आ जाएगा मसाले में। तो इन सबको भी अच्छे से भून लेते हैं कच्चापन निकलने तक। और उसके बाद जो मैं यहाँ पे चॉपर में दो टमाटर था उसे भी बारीक इसी तरह से चॉप कर लिया है, इसे भी मैं इसी में ऐड कर दूंगी और अच्छी तरह से भून लेंगे। प्याज और टमाटर का जब तक कच्चापन नहीं निकल जाएगा तब तक आपको इसे दो तीन मिनट जितना यहाँ पे भून लेना है।
तो यहाँ
यहाँ पे मैं साथ ही डाल रही हूँ दो मुट्ठी जितना काजू। तो ग्रेवी में अच्छा टेक्सचर आएगा और कलर भी आएगा, टेस्ट भी आएगा इस काजू से। तो पालक की ग्रेवी के लिए हम ये मसाला तैयार कर रहे हैं। तो ये जो साबुत मसाले हैं, तेज़पत्ता, लाल मिर्ची, दालचीनी और बड़ी इलायची, स्टार अनियन, ये सब कुछ हम यहाँ पे निकाल लेंगे। इसे पीसने की ज़रूरत नहीं है। और इसके बाद ये जब अच्छी तरह से ठंडा हो जाएगा तो इसका मैं पालक के साथ ही अच्छा सा एकदम स्मूथ सा आपको प्योरे बना के तैयार कर लेना है। पानी नहीं ऐड करना है, बिल्कुल गाढ़ा सा आप इसका एक पेस्ट बना के तैयार कर लीजिए। तो यहाँ मैं पालक के साथ ही उसी जार में इसे ट्रांसफ़र कर दिया है। अब आप देख सकते हैं ये कितना अच्छा गाढ़ा सा स्मूथ सा एकदम ये पेस्ट थिक सा तैयार हो गया है। और आप देख सकते हैं टेक्सचर और कलर कितना अच्छा आया है इसका, बिल्कुल काला नहीं है पालक। तो इसी तरह से आपको भून के इसे तैयार करना है। अब हम क्या करेंगे कि वन टेबल स्पून जितना यहाँ बटर ऐड कर देंगे, साथ ही कॉर्न ऐड कर दीजिए इसमें। कॉर्न को हल्का सा बटर में सौटे कर लेंगे और इसमें हाफ टी स्पून जितना लाल मिर्ची, हाफ टी स्पून जितना गरम मसाला ऐड कर दीजिए। इससे कॉर्न में अच्छा सा फ्लेवर आ जाएगा। उसके बाद जो हमने पालक प्यूरी बना के तैयार किया है उसे हम इसमें ऐड कर लेंगे। तो अगर आप चाहें तो यहाँ पे पनीर भी इसी तरह से भून सकते हैं या फिर बॉयल और किए हुए काबली चना को भी इसी तरह से तैयार कर सकते हैं। उसके बाद ये पालक का प्योरी उसमें ऐड कर दीजिए या सोयाबीन को भी आप इसी तरह से बना सकते हैं। तो ये जो पालक का पेस्ट है आप डिफरेंट डिफरेंट तरह के सब्जियों के साथ भी ट्राई कर सकते हैं। बस इसे बना के आप इस फ्रीज में स्टोर करके रख लें। जब मन करे तो आप पनीर या काबली चना या सोयाबीन या कॉर्न के साथ इसी तरह से तैयार करके सब्जी डिफरेंट डिफरेंट वैरायटी में बना सकते हैं। तो यहाँ पे अच्छे से वो भून गया था क्योंकि मुझे ज़्यादा कुछ भूनने की ज़रूरत थी नहीं। उसके बाद मैंने यहाँ पे एक चम्मच जितना घी ले लिया है और उसमें ये दो तीन चम्मच जितना काजू को मैं रोस्ट करके निकाल लिया है और बचे हुए घी में ही देगी मिर्च डाल दिया है। और देगी मिर्च डालने के बाद इसे इस तरह से ऊपर से मैंने इसका रोगन डाल दिया है। इसे अच्छा कलर और टेस्ट दोनों ही आएगा पालक और कॉर्न की इस ग्रेवी वाली सब्जी में। तो यहाँ पे अब रोटी बना लेते हैं। तो ये रोटी कैसे बनाते हैं, खोबा या चुटकी रोटी, इसकी रेसिपी आप मेरे डिस्क्रिप्शन में देख सकते हैं, इसका लिंक मैं डाल दूंगी या फिर आई बटन में भी मैं डाल दूंगी, आप चेक कर लीजिएगा। बहुत ही टेस्टी लगता है इस तरह की रोटी के साथ ये सब्जी, तो आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा इस विंटर में। ये बहुत ही परफेक्ट ब्रेकफास्ट रेसिपी है। ब्रेकफास्ट कह ले या ब्रंच कह ले या लंच कह ले, आप जैसे चाहे वैसे इसे एंजॉय कर सकते हैं। बहुत ही टेस्टी अमेजिंग लगता है ये कॉम्बिनेशन। आप एक बार खा लेंगे तो दोबारा बार बार बनाएंगे इस रेसिपी को। अगर यकीन नहीं है तो ट्राई करके देख लीजिए, बहुत ही टेस्टी बनकर ये तैयार हुआ था। उम्मीद है आपको ये रेसिपी बहुत पसंद आई होगी। पसंद आई है तो चैनल
पसंद आई है तो लाइक दे दीजिएगा। चैनल पे अभी आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को और बेल आइकन को हिट करना मत भूलिएगा। मैं ऐसी ही आसान और टेस्टी सी रेसिपी की वीडियो बनाती रहती हूँ और लेकर आती रहती हूँ। उसे देखने के लिए बेल आइकन को हिट कर दीजिएगा ताकि नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो मिलती हूँ मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ। तब तक आप रखिए अपना बहुत सारा ख्याल।